हेलो दोस्तों, welcome to my channel The Target Law। और आज मैं ये जो शुरू करने वाली हूँ, ये जितने भी यूपी से रिलेटेड एग्जाम हो, चाहे वो जुडिशरी का हो, चाहे वो कांस्टेबल का हो, एसआई का हो, लेखपाल का हो या हमारा एपीओ का हो, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और इस बात की गारंटी है, अगर आपने ये क्वेश्चन कर लिया तो मैक्सिमम पार्ट आपका कवर हो जाएगा। तो इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखना है। अगर आपको अच्छा लगता है तो शेयर जरूर करना है, लाइक भी करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी आपको करना है। चलिए हम शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और इसमें आप मुझे पर्सनली अगर कोई आपको प्रॉब्लम है एग्जाम से रिलेटेड या कोई और भी, तो आप मुझे इसमें पर्सनली डीएम भी कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा पहला क्वेश्चन है आज का, भारत का मानक समय कहाँ से लिया गया है? तो अगर भारत की बात करें तो देख लेते हैं इसमें ऑप्शन। पहला है हमारा इलाहाबाद, दूसरा है लखनऊ, वाराणसी और गाजियाबाद। तो इतना तो आप सभी को पता ही होगा कि जो भारत में जो ये पूर्वी देशांतर रेखा है, ये इलाहाबाद के निकट नैनी से गुजरती है। इलाहाबाद के पास में एक नैनी जगह है, वहां से गुजरती है और ये गुजरती है 82.5 डिग्री पूर्वी देशांतर। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब क्या होता है कि भाई जो हमारा इंडिया का मानक समय है वो लगभग साढ़े पाँच घंटा आगे काम करता है, आगे चलता है। लेकिन अगर वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड की बात करते हैं तो फिर ये आ जाता है हमारा जो इंग्लैंड में ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी से लिया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और इसमें एक एक चीज और, ये जो है हमारा, जो हमारी ये लाइन है मानक समय की, जो ये हमारी लाइन है, ये लग पांच स्टेट से होकर गुजरती है। कौन कौन सी स्टेट है? एक तो हमारा यूपी हो गया, दूसरा हमारा एमपी हो गया, तीसरा हमारा आंध्र प्रदेश हो गया और चौथा हमारा छत्तीसगढ़ हो गया और पांचवा हमारा हो गया उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे तो अभी गया है रिसेंटली, पता ही होगा सबको। ऑप्शन है इसमें, ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है हमारा पहला सात जून, दूसरा है पाँच जून, तीसरा पंद्रह जून और फिर फोर्थ है हमारा फाइव जुलाई। तो इसका आंसर होता है हमारा फिफ्थ जून। ये अभी हमारा गया है, अभी हमने सेलिब्रेट किया था इसको। अब इसका जो थीम है, इसकी थीम ये है पूरे विश्व को, पूरे वर्ल्ड को एनवायरनमेंट से प्रोटेक्ट करना है, ये इसका थीम है। हम इसको एम भी बोल सकते हैं जो इसका इस बार का है, ये अभी का है 2022 का समझ लीजिए, या जो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है इसकी थीम समझ लीजिए, कुछ भी हम इसको कह सकते हैं कि पूरे वर्ल्ड को एनवायरनमेंट से कैसे प्रोटेक्ट किया जाए। दूसरा हमारा ये सात जून है, सात जून को हम world good safety day celebrate करते हैं और पंद्रह जून को हम विश्व सोलर वर्ल्ड सोलर डे मनाते हैं और साथ ही साथ पंद्रह जून को हम बुज़ुर्गों के साथ जो मतलब सीनियर सिटीजन होते हैं, देखा हमने कितने ओल्ड एज होम होते हैं या कितना हम उनके साथ में जो आजकल की जनरेशन है कितना उनको मतलब डिस्टर्ब करती है, तो उसी को प्रोटेक्ट करने के लिए बुज़ुर्गों के साथ जो इतना जो दुर्व्यवहार होता है उसी के प्रति आवाज़ उठाई है इसमें, और ये उन्हीं को सुरक्षित करने के लिए ये डे भी मनाया जाता है पंद्रह जून को। नेक्स्ट अगर बात करें तो क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो गंगा हमारी बनारस में बहती है, बनारस से निकलती है, गोमती हमारी सुल्तानपुर, कोसी हमारी गोरखपुर और सरयू हमारी अयोध्या। तो इसका इसमें लिखा है निगेटिव में पूछा है, हम देखेंगे इसमें ये नहीं पूछा कुछ सही कौन सा है, इसमें नहीं वाला पूछा है, नहीं पे हमें ध्यान देना है। तो इसका मतलब आ जाता है कोसी, कोसी हमारी आती है ये बिहार में, और गोरखपुर इसको बिहार का शोक भी बोलते हैं, ठीक है। और जो ये गोरखपुर है, गोरखपुर में ये मैंने ला, अपने अगर लास्ट वीडियो देखी होंगी तो उसमें मैंने बताया भी है कि गोरखपुर जो है वो राप्ती नदी के किनारे पर आता है। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा उत्तर प्रदेश की जनसंख्या, देश की कुल जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? भैया उत्तर प्रदेश की जनसंख्या तो इतनी सारी है कि वर्ल्ड में कोई छोटे छोटे देश कितने सारे हैं जो मतलब उनकी जो पॉपुलेशन है वो यूपी की पॉपुलेशन से भी कम है, इतनी ज्यादा है। अगर एक कंट्री बनाया जाए तो यूपी से एक कंट्री बन जाएगा। तो ऑप्शन देख लेते हैं इसका, 16.11, 16.20, 16.30, 16.50 परसेंट। तो इसका ऑप्शन हो जाता है, हम आंसर हो जाता है हमारा 16.50। अब अगर इसका आंकड़ा हम देखें, अगर हम 2011, 2011 सेंसस के अनुसार अगर देखें तो इसकी जो यूपी की जनसंख्या जो हम लेते हैं वो लेते हैं हम 1990 लाख, इतनी यूपी की जनसंख्या। अगर यहाँ का सेक्स रेशियो देखें तो 912 है और लिटरेसी रेट यहाँ का 67.68 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही सुमेलित नहीं है, मतलब इसमें से कौन सा हमें गलत बताना है कि कौन सा इसमें से गलत है। तो उज्जैन में शिप्रा बहती है, ये बिल्कुल सही है। सूरत में तापी है, ये बिल्कुल सही है। हैदराबाद में मूसी है, ये बिल्कुल सही है। कानपुर में यमुना है, कानपुर में यमुना नहीं है, यहाँ पर गंगा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? नेशनल फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट। तो पहला ऑप्शन हमारा मसूरी, नई दिल्ली, नागपुर, देहरादून। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा देहरादून। देहरादून में नेशनल फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट है। और अगर हम नई दिल्ली की बात करें तो नई दिल्ली में हमारा आ जाता है राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान, केंद्रीय सड़क अनुसंधान, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान। और अगर हम नागपुर की बात करें तो नागपुर महाराष्ट्र का तीसरा सबसे बड़ा जिला है। और दूसरी बात, नागपुर में क्या है, national environment engineering research institute है और यहीं पर जो कोविड का हमारा वायरस था, कोविड नाइन्टीन का, यहाँ पर उसी का टेस्ट भी हुआ था इसी की, इसी लेबोरेटरी में। नेक्स्ट की बात करते हैं, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो ऑप्शन है हमारा मध्य प्रदेश, वही यहाँ पर नहीं है, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश में भी जो इसकी सीमा है वो जो भारत और नेपाल वाला जो क्षेत्र है वो सारे एरिया में है और इसको मतलब ये संरक्षित क्षेत्र है, जो ये दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है ये संरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया। अब अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें, बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं मध्य प्रदेश से, मतलब फेमस है इसके ये, तो यहाँ पर कान्हा टाइगर रिजर्व है, बांधवगढ़ नेशनल पार्क है, पन्ना है, पेंच है, माधव है, सतपुड़ा है, वन विहार है। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। और अगर हम तमिलनाडु की बात करते हैं तो बांदीपुर टाइगर रिजर्व है। अब यहाँ पर आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन है, अगर आपको आंसर देना है उसका कमेंट बॉक्स में कि जो टोटल टाइगर रिजर्व है इंडिया में, जो टोटल टाइगर रिजर्व है वो कितने हैं? नाम नहीं पूछ रही हूँ, घबराओ मत, केवल जो टोटल टाइगर रिजर्व है वो कितने हैं और कितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है अभी तक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। उत्तर प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या कितनी है? कुल स्थानों का एक तिहाई, महिलाओं की आबादी के अनुपात में, फिर है कुल स्थानों का एक चौथाई या फिर आवश्यकता अनुसार। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा एक तिहाई। और ये कहाँ लिखा हुआ है? ये हमारा लिखा है आर्टिकल 243 के डी में, और डी के भी किसमें, क्लॉज टू में ये लिखा हुआ है कि जो हमारा आरक्षण होगा महिलाओं के लिए वो हमारा एक तिहाई होगा। लेकिन अब अभी तक तो है ये लिखा हुआ है, लेकिन अभी तक ये जैसे हमारा तैंतीस परसेंट था तो इसको बढ़ाकर पचास परसेंट करने की बात है। और जो ये प्रस्ताव है हमारा ये पास हो गया है। अब अगर जब ये पास हो गया और इसको जब बनेगा, ये पास तो हो गया प्रस्ताव, जब इसको बनाया जाएगा, एग्जिस्टेंट में लाया जाएगा, तो हमें इसमें भी अमेंड करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2017 में कितनी महिलाएँ निर्वाचित हुई थी? ऑप्शन है 58, 38, 44, 17। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा, इसमें से कोई सा भी नहीं है, इसका आंसर है हमारा 41, या कहीं कहीं अगर कुछ आंकड़े ऐसा भी कहते हैं कि 40 है, ठीक है। लेकिन अभी अगर हम लेटेस्ट की बात करें तो लेटेस्ट में जो हमारा 2022 का हमारा जो इलेक्शन हुआ था उसमें सबसे ज्यादा 47 है। और ये अभी तक जब से भारत आज़ाद हुआ है, जब से इंडिया आज़ाद हुआ है, सबसे ज़्यादा रेशियो है ये फीमेल का, तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश में किस वर्ष राजस्व परिषद की स्थापना की गई थी? तो ऑप्शन देख लेते हैं। 1887, 1856, 1828, 1831। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा 1831। और ये की गई थी राजस्व परिषद अधिनियम के अकॉर्डिंग की गई थी। और जो इसका हेडक्वार्टर है वो है इसका हेडक्वार्टर इलाहाबाद में, इलाहाबाद ये इसका हेडक्वार्टर है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। उत्तर प्रदेश शैक्षणिक अनुसंधान एवं विकास परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं, 1981, 1961, 1967, 1961। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा 1981 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रशिक्षण एवं, एवं लिखा है, ये गलत लिखा है, टाइप गलत हो गया, ये है एवं अनुसंधान केंद्र अवस्थित है, कहाँ पर स्थित है, मतलब सिचुएटेड कहाँ पर है? तो इसका आंसर ऑप्शन देख लेते हैं, लखनऊ, फैजाबाद, मेरठ, अलीगढ़। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उत्तर, उत्तर प्रदेश में लोकगीतों की काफी प्राचीन परंपरा रही है, बताइए ढोला लोकगीत निम्नलिखित में से कहाँ प्रचलित है? ऑप्शन देख लेते हैं हमारा, ऑप्शन है हमारा आगरा मेरठ, सहारनपुर बलिया, इलाहाबाद कानपुर, गोरखपुर जौनपुर। तो इसका आंसर हो जाता है हमारा आगरा मेरठ। एक इसकी बात और बता दूं, जो इसका मतलब जो इसका एग्जिस्टेंस हुआ है, जो ये हमारा ढोला है, इसका पूरा नाम होता है ढोला मारू, ये ठह बन गया, ये ढोला मारू होता है। और जो इसकी उत्पत्ति हुई है, जो इसका क्रिएशन हुआ है, वो हुआ है राजस्थान का, राजस्थान से इसका एग्जिस्टेंस हुआ है, वहां से ये बना है। और ये क्या है, देखो कितना सुंदर है, देखो दोनों को, ये एक प्रेम कहानी है, बहुत ही फेम <clears throat> सॉरी, ये राजस्थान की बहुत ही फेमस प्रेम कहानी है। देखो कितने सुंदर दोनों लग रहे हैं। और जो ये कैमल है ये भी देखो कितना एकदम कितना खूबसूरत बनाया है ना, ये भी एकदम से इनके साथ में ये भी पूरा एकदम खुश है। तो बड़ी फेमस है ये, और उसी का इफेक्ट ये थोड़ा सा यहाँ पर भी है मेरठ और आगरा में, तो उसी की वजह से ये यहाँ पर भी प्रचलित है और वही मनाया जाता है यहाँ पे भी। नेक्स्ट है हमारा हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल फेस्टिवल उत्तर प्रदेश के किस शहर में आयोजित किया जाता है? ऑप्शन है मेरठ, अलीगढ़, लखनऊ, आगरा। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा आगरा। नेक्स्ट है हमारा उत्तर प्रदेश के किस आर्थिक क्षेत्र का जन घनत्व सर्वाधिक है? तो ऑप्शन है पूर्वी क्षेत्र, केंद्रीय क्षेत्र, पश्चिमी क्षेत्र, बुंदेलखंड क्षेत्र। तो इसका आंसर हो जाता है ये हमारा पश्चिमी क्षेत्र, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। चलिए कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट इसी से आगे की कंटिन्यूएंस में नेक्स्ट पार्ट आएगा, मतलब ये कंटिन्यूसली चलेगा, ठीक है। डेली बेसिस पे इसका प्लान किया गया। अब देखिए, और दूसरा स्टैटिक जीके का पार्ट भी मैं लाने वाली हूँ। स्टैटिक जीके का पार्ट हम मतलब डेली बेसिस पे नहीं, दो चार दिन में मतलब जैसे भी सेट होगा वैसे उसको करेंगे, लेकिन वो स्टैटिक जीके भी नंबर वन होगी। जैसे आपने इतना कर लिया ना, सफिशिएंट है आपके लिए, गारंटी है इस बात की। विश्वास करके आप करिए तो सही, पूरा देखिए तो सही। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में आपसे। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना है, और आपको अगर अच्छी लगती है वीडियो तो शेयर भी जरूर करना है, ठीक है। चलिए थैंक यू, बाय बाय।